नमस्कार दोस्तों, हेमंत एलपी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मनोविज्ञान में हम एक पार्ट में ही पूरा चैप्टर विकास और वृद्धि, या कह सकते हैं वृद्धि को ही अभिवृद्धि कहते हैं। तो वृद्धि और विकास के बारे में पूरे चैप्टर के बारे में जो है हम लोग डिस्कस करेंगे। इससे लगभग आपके टेट में कम से कम चार या पाँच क्वेश्चन आ जाते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। तो देखिए, growth and development सबसे पहला पॉइंट हम लोग देखते हैं कि वृद्धि और विकास में अंतर क्या है। तो देखिए, वृद्धि है और ये क्या है, विकास। तो इसमें अंतर अगर आपको स्पष्ट करना है तो सबसे पहले अंतर यही स्पष्ट कर लीजिए एक परिभाषा के द्वारा कि वृद्धि जो है स्वाभाविक विकास होती है, जबकि विकास जो है अस्वाभाविक विकास होता है। ठीक है, स्वाभाविक का मतलब होता है, स्वाभाविक में देखिए स्व है, अर्थात ऐसा विकास जो स्वतः हो जाए, ऐसा परिवर्तन जो स्वतः हो जाए उसे स्वाभाविक विकास कहते हैं। जैसे शारीरिक परिवर्तन, बताइए शारीरिक परिवर्तन जो होता है, जैसे लंबाई का बढ़ना, अंगों का बढ़ना, दांत निकलना, भार बढ़ना या घटना, यह बताइए स्वतः होता है कि आप ज़बरदस्ती जो है लंबाई को खींच के बढ़ाते हैं? ऐसा नहीं है। देखिए, एक छोटा बालक जब पहले एकदम छोटा रहेगा, फिर शैशवावस्था बाल्यावस्था होते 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 स्वतः क्या हो जाएगा, लंबा हो जाता है, अर्थात उसकी लंबाई अपने आप ही बढ़ जाती है। तो इसी को कहते हैं स्वाभाविक विकास और इसी को हम कहते हैं वृद्धि या अभिवृद्धि। ठीक है, वैसे ही देखिए विकास क्या होता है, तो विकास जो होता है अस्वाभाविक विकास, जो स्वतः ना हो, ऐसा विकास जो स्वतः ना हो उसे अस्वाभाविक विकास कहते हैं, अर्थात विकास कहते हैं, या कह सकते हैं कि ऐसा परिवर्तन जो स्वतः पर ना हो, उसमें मतलब परिवर्तन लाने के लिए कहीं न कहीं बाहर से आपको ट्रेनिंग लेनी पड़े या सीखना पड़े, उस विकास को हम अस्वाभाविक विकास या विकास कहते हैं। जैसे जैसे मान लीजिए, अभी तो आगे हम लोग पढ़ेंगे कि विकास अमूर्त होता है, लेकिन अभी जानिए, जैसे मान लीजिए कोई प्रशिक्षण या ट्रेनिंग आप किसी के द्वारा ले रहे हैं, कोई अधिगम सीख रहे हैं, कोई नई चीज़ सीख रहे हैं, तो उसी को क्या कह देते हैं, विकास कहते हैं। देखिए, विकास जो होता है वो वंशानुक्रम तथा वातावरण द्वारा क्या किया जाता है, अर्जित किया जाता है। विकास जो होता है वंशानुक्रम तथा वातावरण द्वारा क्या किया जाता है, अर्जित किया जाता है। जबकि हमने वृद्धि बताया कि वृद्धि जो है लंबाई बढ़ना, अंग बढ़ना, दांत निकलना इत्यादि जो है ये आपका वृद्धि है। अब यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है कि वृद्धि जो होती है वो मूर्त होता है, जबकि विकास जो होता है वो अमूर्त होता है। ठीक है, जैसे देखिए यहाँ पे केवल एक पक्ष से अंतर आप नहीं निकालेंगे, क्योंकि विकास में भी कई ऐसी चीज़ें आपको मिलेंगी जो आपको मूर्त होंगी, लेकिन अमूर्त उसकी योग्यता होगी। ठीक है, जैसे अब यहाँ पे देखिए बालक का जैसे मानसिक विकास हो गया तो एक नई क्षमता का क्या हो गया, जन्म हो गया। नैतिक विकास हो गया तो एक नई क्षमता का जन्म हो गया। शारीरिक विकास हो गया, एक नई क्षमता का जन्म हो गया। सामाजिक विकास हो गया तो एक नई क्षमता का जन्म हो गया। तो नई क्षमता का जन्म लेना ही विकास कहलाता है। और इसका प्रशिक्षण या ट्रेनिंग जो है हमको वंशानुक्रम तथा वातावरण के रूप में अर्जित होना पड़ता है। जैसे एक नई योग्यता हमारे अंदर आ गई, बुद्धि की योग्यता। किसकी योग्यता आ गई? बुद्धि की योग्यता हमारे अंदर मान लीजिए आ गई, तो यह योग्यता हमें प्राप्त कहाँ से हुई? वंशानुक्रम से। लेकिन वातावरण से हम, वातावरण ये करेगा कि बुद्धि आपकी तीव्र होगी कि वो बुद्धि आपकी मंद होगी, निर्भर करेगा वातावरण पर। अगर आपको सही वातावरण मिल रहा है जहाँ पे लोग पढ़ने लिखने वाले हैं तो आपकी बुद्धि तेज होगी, यानी वहाँ पे प्रशिक्षण या अधिगम जो आप लेंगे वहाँ पे अच्छा लेंगे। और अगर दूषित वातावरण मिल जा रहा है तो आपकी बुद्धि जो है मंद बुद्धि हो जाएगी। ठीक है, तो वहाँ पे प्रशिक्षण या अधिगम जो है खराब आप लेंगे। तो वही बता रहा है कि वंशानुक्रम तथा वातावरण द्वारा अर्जित किया जाता है विकास, जबकि वृद्धि जो है मूर्त होती है। वृद्धि कैसी होती है? मूर्त होती है। और विकास कैसा होता है? अमूर्त। तो विकास की जो योग्यताएं होती हैं वो अमूर्त होती हैं। ठीक है, अब अगला है विकास जो होता है वो गुणात्मक होता है और वृद्धि जो होती है मात्रात्मक होती है। देखिए वृद्धि को मापा व तौला जा सकता है। क्या किया जा सकता है? अब जैसे लंबाई बढ़ रहा है, बताइए उसे आप माप सकते हैं कि नहीं? भार बढ़ रहा है तो उसे आप तौल सकते हैं कि नहीं? अर्थात जिसको हम माप और तौल सकते हैं उसको हम मात्रात्मक कहते हैं। अर्थात वृद्धि जो है मात्रात्मक है, जबकि विकास जो है गुणात्मक है और आंशिक रूप से मात्रात्मक भी है। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसे हम माप और तौल सकते हैं, जिसे हम देख भी सकते हैं, मूर्त भी हो सकता है। और सबसे बड़ी बात है कि ये गुणात्मक होता है, मतलब जैसे व्यक्ति में बुद्धि कितनी है, वो क्वालिटी बताएगा, गुण बताएगा कि तीव्र बुद्धि का है कि मंद बुद्धि का है, कि प्रखरशाल प्रखर बुद्धि का है या प्रतिभाशाली बुद्धि का है, कौन सी बुद्धि का है, उसके गुण या क्वालिटी को बताएगा। और आंशिक रूप से मात्रात्मक होता है, यानी आंशिक रूप से जो है उसे मापा भी जा सकता है। ठीक है, जैसे बुद्धि है तो बुद्धि को साइमन बिने स्केल के द्वारा जो है माप सकते हैं, बैसलर मापनी से माप सकते हैं, स्टैनफोर्ड बिने स्केल से माप सकते हैं। अर्थात बुद्धि को किसी न किसी तरीके से हम क्या कर सकते हैं, माप सकते हैं। इसलिए बताया है कि जो विकास होता है वो आंशिक रूप से मात्रात्मक भी हो सकता है और ज़्यादातर चांस है कि गुणात्मक। ठीक, अगला है देखिए, एक सीमा पर जाके रुक जाती है क्या, वृद्धि। एक सीमा पर जाकर वृद्धि रुक जाती है, लेकिन विकास गर्भावस्था से लेकर मृत्यु तक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। तो देखिए, भार जैसे बढ़ रहा है तो एक समय बाद भार क्या हो जाएगा, बढ़ना रुक जाएगा। दांत निकल रहा है तो एक समय बाद दांत निकलना क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। ऐसे ही वृद्धि जो है एक सीमा पर जाके क्या हो जाती है, रुक जाती है, जबकि विकास गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत तक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। जैसे विकास का मतलब है कि बताइए, बुद्धि का विकास या बुद्धि की योग्यता, बुद्धि का विकास कभी रुकता है? नहीं, जीवन पर्यंत चलता है। मानसिक विकास कभी रुकता है? नहीं, जीवन पर्यंत हम लोग कुछ न कुछ सीखते हैं। नैतिक विकास कभी रुकता है? नहीं, हम लोग जीवन भर कुछ न कुछ सीखते रहते हैं। सामाजिक विकास कभी रुकता है? नहीं। इसके अलावा जैसे आज हम साइकिल चलाना सीख लिए, कल हम बस चलाना सीख लेंगे, परसों हम ट्रेन चलाना सीख लेंगे, यानी एक एक दिन नई क्षमता का विकास हमको हो रहा है। या आप कह सकते हैं कि जैसे आज हम घुटनों पर चलना सीख रहे हैं, फिर हम धीरे धीरे पैरों पर चलना सीख लेते हैं, फिर धीरे धीरे हम बोलना सीख लेते हैं। पहले हम रोना सीखते हैं, फिर बोलना सीखते हैं। मतलब एक एक नई क्षमता का विकास होना ही क्या कहलाता है, विकास कहलाता है। ठीक है, और इसमें देखिए विकास यहाँ पे समझाया गया है कि विकास एक नई क्षमता का जन्म है या नई क्षमता का विकास है, और यह एक दिशात्मक तरीके से चलता है, दिशाहीन नहीं होता है। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहला जो है, जब बच्चा जन्म लेता है तो भ्रूण जैसी मुद्रा में सोता है। उसके बाद धीरे धीरे बच्चा जो है ढोढ़ ठोड़ी का को संभालता है एक महीने में। जब दो महीने में हो जाता है तो छाती को संभाले रखना उसको जान जाता है।
और कहने का मतलब ये है कि वह रेंग कर चलता है। तो अब यहाँ पे देखिए वह रेंग कर चल रहा है, उसके बाद सहारे से बैठने लगा, एक नई क्षमता का विकास हुआ, एक नई क्षमता का जन्म हुआ, इसी को विकास कह देंगे। फिर देखिए अकेले बैठ रहा है, फिर फर्नीचर की सहायता से खड़ा हो जाएगा, फिर देखिए एक नई क्षमता का विकास हुआ। फिर देखिए यहाँ पे रेंगना, घसीटना, चलना शुरू हो जाएगा, फिर एक नई क्षमता का विकास हुआ, सहारे से चलना भी शुरू हो जाएगा, फिर एक नई क्षमता का विकास हुआ, अकेले खड़ा हो जाना, फिर एक नई क्षमता का विकास हुआ और अकेले चलने लगना, फिर एक नई क्षमता का विकास हुआ। तो कहने का मतलब ये है कि अगर नई क्षमता का जन्म हो रहा है तो उसी को हम विकास कहेंगे। दो सप्ताह से बीस वर्ष तक ज़्यादातर वृद्धि होती है, उसके बाद वृद्धि रुक जाती है, फिर जो है विकास ही होता रहता है। बालक में जो घटक जन्म से विद्यमान है उसी में वृद्धि होती है। जो घटक का मतलब जैसे हाथ पैर हो गया, दांत हो गया, इस तरीके से जितने भी घटक हैं उसमें वृद्धि बचपन से होती है, ठीक है। और वृद्धि जो है दिशाहीन होती है। वृद्धि दिशाहीन होने का मतलब ये है, कभी मान लीजिए आज के दिन ही दो बच्चे पैदा हुए हैं, तो ऐसा नहीं होगा कि दोनों की लंबाई सेम बढ़ती चली जाए, दोनों के दांत सेम समय पे निकलने शुरू हो जाए। ऐसा नहीं होता है कि दोनों का भार सेम हो, इसका भार ज़्यादा और इसका भार कम भी हो सकता है, ठीक है। तो यही चीज़ है कि जो वृद्धि होती है वो दिशाहीन होती है। दोनों एक ही दिन पैदा हुए लेकिन दोनों का मानसिक विकास अलग-अलग हो सकता है। दोनों एक ही दिन पैदा हुए, दोनों में शारीरिक परिवर्तन अलग-अलग हो सकता है। तो इसी को कहेंगे कि वृद्धि दिशाहीन होती है, जबकि विकास जो होता है वो दिशात्मक होता है। जैसे बालक जब पैदा होता है तो पहले रोना सीखता है। जितने भी दुनिया के बालक हैं सब पहले रोना ही सीखते हैं, उसके बाद धीरे धीरे बच्चे बोलना सीखते हैं और सारे के सारे दुनिया के जितने भी बालक होते हैं धीरे धीरे बोलना सीखते हैं। पहले माँ पा एक शब्द बोलते हैं, उसके बाद मामा पापा काका दादा दो शब्द बोलना शुरू करते हैं। और दुनिया के जितने भी बालक हैं सबसे पहले वो रेंग कर चलना ही सीखते हैं। चाहे जितने दुनिया के बालक हों सबसे पहले रेंग कर चलना सीखते हैं, उसके बाद दोबारा सहारे से चलना सीखेंगे, किसी के सहारे चलना सीखते हैं और उसके बाद अकेले खड़ा होना सीखते हैं। दुनिया के सभी बालक जो है अकेले खड़ा होना सीखते हैं, फिर अकेले जो है चलना सीख लेते हैं। तो ये जो प्रक्रिया होती है विकास की, यह सभी में होती है, इसीलिए इसको कहेंगे कि विकास कैसा होता है, दिशात्मक होता है। अब यहाँ पे देखिए वृद्धि, वृद्धि शरीर और उनके अंगों के आकार, भार, ऊंचाई या लंबाई में वृद्धि, अर्थात कुल मिला जुला के कह सकते हैं कि कोशिकीय वृद्धि ही वृद्धि कहलाता है, जैसे दांत का निकलना। विकास किसे कहते हैं? तो बालक के विकास की प्रक्रिया जन्म से पूर्व जब वह माता के गर्भ में रहता है तभी से आरंभ हो जाती है और जन्म के बाद शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था से लेकर मृत्यु प्राप्ति तक चलती रहती है। अर्थात विकास गर्भावस्था से जीवन पर्यंत निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। हरलाक के अनुसार, हरलाक ने क्या कहा? हरलाक ने कहा कि जो विकास है, क्या है? विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं। अब यहाँ पे देखिए, विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती है। तो कुल मिला जुला के यहाँ पे कह रहा है कि नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं, यानी कुछ नया बच्चे सीखते हैं, कुछ नया विशेषता उनके अंदर आती है, कुछ नई योग्यताएं उनके अंदर आती है, कुछ नया जब होता है तो उसी को विकास कहते हैं। तो देखिए नवीन विशेषताओं का मतलब ये है कि जैसे बच्चा चलना सीख लिया, रोना सीख लिया, बोलना सीख लिया, कूदना सीख लिया, तो ये सब जो है नवीन विशेषताएं हैं। साइकिल चलाना सीख लिया, ठीक है, तो ये सब नई चीज़ें बच्चा सीख लिया, तो नवीन विशेषताएं हैं। और नवीन योग्यताओं का मतलब है जैसे मानसिक योग्यता, तो मानसिक योग्यता में बालक बुद्धि की योग्यता, कल्पना शक्ति की योग्यता, चिंतन शक्ति की योज, योग, मतलब योग्यता, तर्क करने की योग्यता, रुचि की योग्यता, नैतिक योग्यता, ये नई योग्यताएं वो जब सीख ले रहा है और नई विशेषताएं सीख ले रहा है, तो हरलाक के अनुसार उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम विकास कह देते हैं। जैसे देखिए, सबसे पहले आप कोई चीज़ बच्चे से कहेंगे तो वह लगाने का प्रयास करेगा, तो वह क्या हो जाएगा, बुद्धि की योग्यता, समस्या समाधान करने की क्षमता। कल्पना शक्ति, आप कोई कहानी सुनाए, बच्चा कल्पना किया तो कल्पना शक्ति की योग्यता भी उसके अंदर एक नई क्षमता का विकास हो गया। चिंतन शक्ति, उस पर सोचना, सोच विचारना, सोचना, थिंकिंग करना, एक नई क्षमता का विकास हो गया। उसी पर तर्क करना कि सही है कि गलत है, क्या है, कैसे है, एक नई क्षमता का विकास हो गया। रुचि, मतलब हमको साइंस पढ़ना है, क्या बनना है, क्या नहीं बनना है, इसके बारे में सोचना, तो नई क्षमता का योग्यता हो गया।
और नैतिक योग्यता क्या उचित है क्या अनुचित है उसके बारे में सोचना। तो ये उम्र के हिसाब से शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था, प्रौढ़ावस्था तक जो है विकास चलता रहता है। तो नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताओं का प्रकट होना ही विकास है, ऐसा कहा है लेडी हरलाक ने। जैसे आप कंप्यूटर ट्रेनिंग ले रहे हैं, साइकिल ट्रेनिंग ले रहे हैं, तो ये सब नई चीज़ें जो आप सीख रहे हैं, नवीन योग्यताएं, नवीन विशेषताएं जो आपके अंदर आ रहा है, उसी को आप विकास कहेंगे। ठीक है। अब देखिए शारीरिक विकास जो होता है वो दो प्रकार से होता है। यहाँ पे मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि शारीरिक विकास जो होता है वो दो प्रकार से होता है। सबसे पहला प्रकार है स्थूल गतिक कौशल और दूसरा है सूक्ष्म गतिक कौशल। तो देखिए यहाँ पे आपको याद रखना है, केवल स्थूल याद रखना है और केवल सूक्ष्म याद रखना है। तो देखिए स्थूल माने ग्रास और सूक्ष्म माने फाइन, और स्थूल और सूक्ष्म में सूक्ष्म सबसे छोटा है। सूक्ष्म क्या है? सबसे छोटा है, और स्थूल जो है बड़ा है। आप कह सकते हैं कि यह छोटा है और यह क्या है? बड़ा है। दोनों में अगर बात होगी तो स्थूल जो है बड़ा है, जबकि सूक्ष्म क्या है? छोटा है। तो देखिए जो बड़ा है, यहाँ पे पूरे शरीर की बात करेगा, पूरे शरीर की बात करेगा तो जो बड़ा है उसमें पूरे शरीर का प्रयोग होगा, और जो छोटा है उसमें शरीर के किसी एक अंग जैसे हाथ का प्रयोग होगा, शरीर के एक छोटे से अंग का प्रयोग होगा। तो ऐसा गतिक कौशल जिसमें पूरे शरीर का प्रयोग हो, पूरी बॉडी का प्रयोग हो, उसे स्थूल गतिक कौशल कहते हैं। जैसे, जैसे दौड़ना, कूदना, उछलना, भागना, जंप करना इत्यादि। बताइए यहाँ पे एक व्यक्ति दौड़ रहा है, तो दौड़ रहा है तो बताइए पूरे शरीर का प्रयोग हो रहा है कि नहीं? इसके पैरों का भी प्रयोग हो रहा है, इसके हाथों का भी प्रयोग हो रहा है, इसके गर्दन का भी प्रयोग हो रहा है, बल्कि इसके पूरे बॉडी का प्रयोग हो रहा है दौड़ने में। तो दौड़ना, कूदना, उछलना, भागना, जंप करना, यह स्थूल गतिक कौशल के उदाहरण है। दूसरा है सूक्ष्म गतिक कौशल। तो शरीर के छोटे से अंग का जब प्रयोग होगा तो उसे स्थूल सूक्ष्म गतिक कौशल कहेंगे। जैसे लिखना, तो लिखने में देखिए केवल हाथ का प्रयोग हो रहा है तो उसको सूक्ष्म गतिक कौशल कहेंगे। तो आपको समझ में आ गया होगा, जहाँ पे पूरे शरीर का प्रयोग होगा उसे स्थूल गतिक, और जहाँ पे केवल शरीर के एक छोटे से हिस्से का प्रयोग होगा उसे सूक्ष्म गतिक कौशल कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन जो है आपके CTET में आया हुआ है कि एक बॉलर है, बॉल फेंकने में स्थूल व सूक्ष्म दोनों गतिक कौशल का प्रयोग करता है। बताइए एक बॉलर है, वो बॉल फेंक रहा है, तो जब बॉल फेंकता है तो वह दौड़ता भी है, तो दौड़ने में पूरी बॉडी का प्रयोग होता है, तो वहाँ पे वो प्रयोग करता है स्थूल गतिक कौशल का।
और जब फेंकना होता है तो एकदम रुक जाता है और रुक के केवल हाथ का प्रयोग करके फेंकता है। तो केवल हाथ यानी एक अंग का जब प्रयोग करता है तो उसे सूक्ष्म गति कौशल कहते हैं। अर्थात एक बालक जो है बाल फेंकने में स्थूल व सूक्ष्म दोनों गति कौशल का प्रयोग करता है। व्यक्ति के भार के अनुसार उसकी माप निश्चित होती है। अगर व्यक्ति पाँच फुट का है, कितना है, पाँच फुट का है, तो व्यक्ति पैंतालीस से पचास किलोग्राम का होना चाहिए। व्यक्ति छः फुट का है तो पैंसठ से बहत्तर किलोग्राम का होना चाहिए। ऐसे ही अलग-अलग लंबाई के लिए अलग-अलग माप तय किए जाते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़्यादा नहीं आता है, बस वैसे लिख दिया गया है। अगला देखिए है बच्चे का बच्चे का प्रारंभिक विकास। अगर बच्चे का प्रारंभिक विकास देखा जाए तो मुख्यतः माता-पिता पर निर्भर करता है तथा बालक की प्रथम पाठशाला परिवार होता है। इसके अलावा बालक का प्रथम शिक्षक उसकी माता होती है। तीनों को यहाँ पे डिटेल से लिख दिया गया है कि प्रारंभिक विकास जो है निर्भर होता है किस पे, माता पिता पर, प्रथम पाठशाला परिवार और प्रथम शिक्षक माता होती। तो चलिए इसको समझते हैं। जैसे बच्चा पैदा हुआ तो सबसे पहले संपर्क में किसके आता है, तो सबसे पहले संपर्क में आता है अपने माता पिता के। किसके? अपने माता पिता के संपर्क में आता है। और जो भी शुरू में विकास होता है, जो भी नई क्षमता का जन्म होता है, चाहे वो शारीरिक क्षमता हो, चाहे मानसिक क्षमता हो, चाहे संवेगात्मक क्षमता हो, चाहे नैतिक क्षमता हो, चाहे आध्यात्मिक क्षमता हो, चाहे भौतिक क्षमता हो, चाहे चारित्रिक क्षमता हो, या कोई भी, चाहे संवेगात्मक क्षमता हो, कोई भी क्षमता है, कोई भी नई चीज़ का जो सीखना है वह माता पिता से ही सीखता है। जैसे शारीरिक क्षमता में चलना, ठीक है, चलना सीखना, रेंगना सीखना, सहारे से चलना सीखना, तेल मालिश करना, ये सब माता पिता का प्रारंभिक विकास में, शारीरिक विकास में आएगा। मानसिक विकास में जैसे गेम खेलना, लूडो खेलना, चीज़ों को पढ़ाना इत्यादि। नैतिक विकास में उचित क्या है, अनुचित क्या है, इसके बारे में बताना। आध्यात्मिक विकास यानी पूजा पाठ में कोशिश करना कि पूजा पाठ करे बच्चा। तो ये जो प्रारंभिक विकास है वो निर्भर करता है माता पिता पे। और उसी क्वेश्चन को प्रथम पाठशाला कौन होता है, परिवार। जो भी शिक्षा दिया जाता है, सबसे पहले देखिए बच्चा जो है जन्म लेता है और जन्म से लगभग पाँच वर्ष तक बालक जो है स्कूल नहीं जाता है।
तो बताइए कि जन्म से लेकर पाँच वर्ष तक बच्चा कुछ नहीं सीखता? सीखता है। किस पाठशाला में? प्रथम पाठशाला में, जो कि उसका क्या होता है? परिवार। क्या उचित है, क्या अनुचित है? जैसे बालक किसी का मोबाइल उठा लाया तो घर वाले बचा बताते हैं कि बेटा यह गलत काम है, इसको चोरी कहते हैं, आज के बाद ऐसा तुम नहीं करोगे, नहीं तो तुमको दंड मिलेगा, तुम मार खाओगे। तो प्रथम पाठशाला क्या होता है? परिवार होता है, जो कि नैतिक या चारित्रिक या मानसिक विकास करता है। और प्रथम शिक्षक माता होती है, क्योंकि बालक जो होता है सबसे ज़्यादा अपने माता के संपर्क में रहता है, इसलिए प्रथम शिक्षक किसे कहते हैं? माता को कहते हैं। विकास जन्म से लेकर परिपक्वता अवस्था तक चलती है। परिपक्वता अवस्था का मतलब होता है मृत्यु तक, ठीक है। विकास जन्म से लेकर परिपक्वता अवस्था तक चलती है का मतलब होता है कि जब तक मृत्यु न हो जाए तब तक चलती है। जैसे भ्रूण में बच्चे का निर्माण हुआ, फिर जन्म लिया तो कुछ परिपक्व हुआ, जैसे पैर मारना सीख गया, मुस्कुराना सीख गया, फिर धीरे धीरे पूर्ण परिपक्व होने लगता है। पहले बालक चलने लगता है, सीख जाता है, फिर रोने सीख जाता है, फिर पढ़ने सीख जाता है, फिर शारीरिक विकास हो जाता है, मानसिक विकास हो जाता है। मानसिक विकास में तर्क करना, कल्पना, चिंतन, निर्णय इत्यादि। फिर नैतिक विकास हो जाता है, उचित अनुचित समझने लगता है। फिर चारित्रिक विकास हो जाता है, देख कर या अनुकरण करके। फिर संवेगात्मक विकास हो जाता है, भय, क्रोध, प्रेम सीख जाता है। आध्यात्मिक विकास हो जाता है, पूजा पाठ करना सीख जाता है। क्लास दस का बच्चा, हे भगवान मुझे पास करवा देना। उसके बाद धीरे धीरे इक्कीस वर्ष तक शारीरिक व मानसिक रूप से वह धीरे धीरे परिपक्व हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि विकास जन्म से लेकर परिपक्वता अवस्था तक चलता है और ऐसे चलता रहता है। उसके बाद दोस्तों देखिए विकास के सिद्धांत हैं। तो विकास के सिद्धांत को जो है हम लोग पढ़ लेते हैं। तो देखिए सबसे पहला है विकास का सिद्धांत, समान प्रतिदर्श का सिद्धांत। समान प्रतिदर्श का सिद्धांत, इसी को समान प्रतिमान का सिद्धांत या इसी को समान प्रारूप का सिद्धांत भी कहते हैं। अर्थात कहते हैं कि सभी का प्रारूप एक समान होता है, यानी हर बच्चा शैशवावस्था से बाल्यावस्था में ही जाएगा, कोई बच्चा ऐसा नहीं रहेगा जो बाल्यावस्था से शैशवावस्था में आ जाए। जैसे हर बच्चा देखिए छोटे से बड़ा होता है, कोई ऐसा भी होता है क्या कि बड़े से छोटा हो जाए? नहीं, हर बच्चा पहले शैशवावस्था में रहेगा, फिर बाल्यावस्था में रहेगा, फिर किशोरावस्था में रहेगा। ऐसे जो है विकास होता है, यानी सारे के सारे संसार में जितने भी बच्चे हैं, जितने भी बालक हैं, जितने भी व्यक्ति हैं, सभी के विकास का प्रारूप जो होता है वो क्या होता है? एक समान होता है, ठीक है।
दूसरा है विकास के क्रम का सिद्धांत। तो देखिए विकास का क्रम भी एक समान होता है या निश्चित होता है। विकास का क्रम कैसा होता है? एक समान होता है या निश्चित होता है। अर्थात कोई भी बालक शैशवावस्था के बाद बाल्यावस्था में ही जाएगा और बाल्यावस्था के बाद किशोरावस्था में ही जाएगा। कोई बालक ऐसा नहीं होगा जो किशोरावस्था से आ जाए बाल्यावस्था में और बाल्यावस्था से आ जाए शैशवावस्था में, ऐसा कोई भी बालक नहीं होगा। अर्थात विकास का जो क्रम होता है वो क्या होता है? एक समान होता है, निश्चित होता है। हर बालक जो है क्रम से बड़ा होगा, पहले वो शैशवावस्था में रहेगा, फिर बाल्यावस्था में जाएगा, फिर किशोरावस्था में जाएगा। अगला है पूर्व कथनीयता का सिद्धांत। पूर्व कथनीयता का सिद्धांत को पूर्वानुमान का सिद्धांत भी कहते हैं। अर्थात हर बच्चे की भविष्यवाणी की जा सकती है कि हर बच्चा शैशवावस्था के बाद बाल्यावस्था में ही जाएगा। कोई भी बच्चा ऐसा नहीं रहेगा कि जिसकी भविष्यवाणी कर दी जाए कि बाल्यावस्था से शैशवावस्था में आ जाएगा, ऐसा कभी नहीं होगा। अर्थात हर बालक जो है शैशवावस्था के बाद बाल्यावस्था, बाल्यावस्था के बाद किशोरावस्था में जाएगा। अर्थात हम हर बच्चे के विकास की भविष्यवाणी कर सकते हैं। अगला है अनुत्क्रमणशीलता का सिद्धांत। तो अनुत्क्रमणशीलता का सिद्धांत को अनुक्रमिकता का सिद्धांत या अविलोमीयता का सिद्धांत भी कहते हैं। देखिए अनुमाने होता है पीछे और क्रमिकता मतलब क्रम, मतलब किसी भी बच्चे के विकास के क्रम को पीछे या उल्टा या पलटा नहीं जा सकता है कभी भी। देखिए अनुमाने पीछे और यहाँ पे है क्रम, किसी भी बच्चे के विकास के क्रम को अनुमाने पीछे या उल्टा नहीं जा सकता। विकास हमेशा जो है शैशवावस्था से बाल्यावस्था, बाल्यावस्था से किशोरावस्था में होगा। कभी भी इसको पलट नहीं सकते कि किशोरावस्था से बाल्यावस्था में हो जाए और बाल्यावस्था से शैशवावस्था में हो जाए। अर्थात विकास का क्रम जो है एक समान होता है। चारों का देखिए यहाँ पे लिख दिया गया है कि विकास का क्रम समान होता है, इसे विपरीत दिशा में नहीं चला सकते हैं, इसलिए विकास की भविष्यवाणी या पूर्वानुमान लगा सकते हैं। अर्थात पहला समान प्रतिदर्श का सिद्धांत या विकास के क्रम का सिद्धांत या पूर्व कथनीयता का सिद्धांत या अनुक्रमणशीलता का सिद्धांत, चारों का उदाहरण एक ही है कि विकास जो है शैशवावस्था से बाल्यावस्था में होता है। ठीक है, कभी भी विकास को उल्टा नहीं किया जा सकता है।